हेलो गाइज, नमस्कार। railway ने आखिरकार आप लोगों के लिए एक और छोटी सी वैकेंसी निकाली है और ये नए साल का नया तोहफा भी कह सकते हैं। और क्योंकि railway हर वक्त जो वैकेंसीज निकालता है उनकी बात की जाए तो वो अप्रेंटिस अप्रेंटिस की निकाल निकालता जा रहा है। लेकिन कुछ समय पहले बात की जाए तो उसमें टीटी की निकली हुई थी, जो थी एक स्टाफ या फिर एम्प्लॉयज़ की कॉन्ट्रैक्ट बेस पे। अब जो वैकेंसी निकली है अच्छी है और एक ना कोई कॉन्टैक्ट बेस है, बस एकदम नए विद्यार्थियों को लिया जाएगा और ये परमानेंट नौकरी होगी। आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, इसमें पोस्टों की संख्या कम है, पर आप लोग सभी Central Railway की नई भर्ती देख सकते हैं बाईस दो हज़ार तेईस, यानी कि दिसंबर वीक में स्टार्ट हुई है और ये करीबन जनवरी तक चलने वाली है, जिसमें क्लर्क, गार्ड्स, ड्राइवर्स ऐसी कई पोस्टेज हैं जिसमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ, काफ़ी अच्छी खबर है। दसवीं बारहवीं वाले विद्यार्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन। अगर आप एक railway में करना चाहते हैं नौकरी तो बड़ी अच्छी खबर आ चुकी है। पोस्टों की संख्या, बस आपके पास कुछ एक सर्टिफिकेट्स होना ज़रूरी है। अगर आपके पास सर्टिफिकेट्स होंगे तो आप इसकी ऑफिशियल साइट पे जाके इसमें ज़रूर फॉर्म भर सकते हैं। तो दोस्तों, आज इसी विज्ञापन के ऊपर मैं बात करूंगा। ये करीबन 18 पेज का एक पूरा विज्ञापन है, तो आज इसी के बारे में पूरे पॉइंट्स क्लियर करूंगा। उम्मीद करूंगा कि काफ़ी हद तक आप लोग समझेंगे और वही विद्यार्थी इसमें आवेदन करेगा जिसके पास इसकी अच्छी खासी क्वालिफिकेशन होगी। यहीं से एप्लीकेशन ऑनलाइन, यहीं से आप लोग उसकी डिटेल सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों आज देखिएगा, आज कितनी तारीख है, 29 नवंबर, यानी कि 29 नवंबर को ये विज्ञापन जारी हुआ था। डेट की सबसे पहले मैं बात करूँ 29 नवंबर और ये हो चुकी है 28 नवंबर, तो यानी कि ये विज्ञापन 28 नवंबर को आप लोगों को मिला होगा। अब इसके बाद बात करें 12 दिसंबर, यानी कि आपके पास इतना ही टाइम है इस फॉर्म को भरने के लिए, तो थोड़े टाइम में ही आप लोगों को फॉर्म भरना होगा। अब यहाँ पे देखिए, क्या ये डिपार्टमेंट की वैकेंसी है, क्या ये एक नए स्टूडेंट्स के लिए है, क्या एक्सपीरियंस वाले स्टूडेंट्स हैं, क्या ये अप्रेंटिस है। आपको क्लियर कर देता हूँ, अप्रेंटिस वाले विद्यार्थियों के लिए वैकेंसीज नहीं है। अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आप लोग इसमें ज़रूर सॉरी नहीं अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पे देखें, रिक्वायरमेंट की बात करें या विज्ञापन की बात करें तो स्पोर्ट यानी कि खेल सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है। सबसे बड़ी बात क्या हो गई, खेल सर्टिफिकेट। मैं यहीं पे क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि अगर आपके पास ये खेल सर्टिफिकेट है, जैसे मान लीजिए आपके पास दसवीं की क्वालिफिकेशन है, बारहवीं की क्वालिफिकेशन है, तो आप लगाना चाह रहे हैं फॉर्म, तो आप लोग नहीं लगा पाएंगे। आ, ये पॉइंट थोड़ा समझ लीजिएगा, क्योंकि इसमें वही विद्यार्थी अप्लाई कर सकता है जिसके पास दसवीं बारहवीं के साथ ये खेल का सर्टिफिकेट भी हो तभी इसमें अप्लाई कर पाएगा, क्योंकि स्पोर्ट कोटे से निकली हुई वैकेंसीज हैं। इस साल की जो बाईस तेईस की जो वैकेंसी है स्पोर्ट कोटे से, वो छोटे से पदों पे निकली। और टोटल वैकेंसी की मैं बात करूं तो 21 पोस्टें हैं, ज़्यादा नहीं है, सिर्फ 21 ही पोस्ट इसमें दी गई है। और जो भी किससे, स्पोर्ट कोटे से, यानी कि जो खेल का सर्टिफिकेट जिसके पास है स्टेट लेवल या नेशनल लेवल या फिर आप जो जहाँ से अंडर जो भी खेलते हैं, जो भी गेम है आपके पास का सर्टिफिकेट, तो वो आप लोग इसमें लगा सकते हैं और इस कम समय के अंदर आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब बाकी डिटेल्स की यहाँ पे देखें तो इसमें देखिएगा, इसमें बॉक्सिंग, हॉकी और पावर लिफ्टिंग ये पोस्ट खेल्स का रिक्वायरमेंट्स किया गया है और मेंस की इसमें रिक्वायरमेंट है और पोस्ट एक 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 या दो दो ऐसा ही कुछ दे रखा है, ज़्यादा नहीं है। पोस्ट स्पोर्ट कोटे से भी निकली है तो ऐसा नहीं है कि आप लोगों को ज़्यादा वैकेंसी मिलेगी दस पंद्रह बीस, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बस इतनी सी वैकेंसी है। अब यहाँ पे एथलीट वगैरह, बास्केटबॉल, क्रिकेट वगैरह उनके लिए भी है, ये सब खेल्स का यहाँ पे रिक्वायरमेंट किया गया है। अब यहाँ पे क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, पॉइंट यहाँ पे ये तो क्लियर हो चुका होगा कि आप लोगों को क्या लगाना होगा और क्या नहीं लगाना होगा, क्योंकि अगर वो होगा तो ही आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पे जिनके पास खेल सर्टिफिकेट है वो 18 साल का होना चाहिए पहली बात तो, और 18 से 25 वर्ष तक का बीच में होना चाहिए जनरल कैटेगरी का। S C S T category की बात करें तो उनको यहाँ पे अलग से रिजर्वेशन दिया जाएगा भारतीय सरकार द्वारा, जो भी रिजर्वेशन सुविधा होगी। अब नेक्स्ट क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। आपके पास यहाँ पे देखें मिनिमम ग्रेजुएशन की पोस्ट जो है किसी भी यूनिवर्सिटी से तो आप ज़रूर लगा सकते हैं, पहला पॉइंट ये क्लियर हो चुका है। पास्ट बारहवीं पास टू स्टेप जो भी है आपके पास वो होना होना ज़रूरी है। Past matric plus ITI approved होना ज़रूरी है, एनसीवीटी एससीवीटी किसी के साथ पास आउट होना ज़रूरी है। डिप्लोमा तो भी आप लोग इसमें लगा सकते हैं। तो दोस्तों क्वालिफिकेशन तो क्लियर हो चुकी है, लेकिन इसमें वही बात होगी कि इसमें देखते हैं आगे क्या ये स्पॉट खेल का सर्टिफिकेट ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए ये इसमें जो टाइपिंग वगैरह का दिया हुआ है, टेस्ट वगैरह, क्वालिफिकेशन या ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखनी होगी और ये फॉर्म भी आप लोगों को अप्लाई करना होगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो कोई ज़्यादा पेमेंट आप लोगों को नहीं देना, इसमें सौ रुपये से आज के आसपास इसमें एप्लीकेशन फ़ीस देनी होगी। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो है और छोटी सी अपडेट आप लोगों को दी है। अब आवेदन की बात अपन करें तो यहाँ पे ऑफिशियल साइट पे जाएंगे, क्लिक और अप्लाई पे क्लिक करेंगे और क्लिक और अप्लाई पे क्लिक करते ही आप लोगों को एक नया टैब ओपन होगा और नए टैब पे आप लोगों को इसकी जानकारी वहाँ पे मिलेगी। आप चाहे तो इसकी मेल आईडी पे जाके खुद इंक्वायरी कर सकते हैं, चाहे तो आप इसके ट्विटर पे जाके खुद इंक्वायरी कर सकते हैं, आखिरकार फर्जी है या क्या है क्या नहीं है, वो भी आप लोग इंक्वायरी कर सकते हैं। मैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करूँ तो पाँच सौ से दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी। पाँच सौ रुपये general OBC S C S T category के लिए दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस देनी होगी। अब इसके आवेदन की बात कर रहे थे, नए रजिस्ट्रेशन आप सभी को करना होगा। Application are you new application, तो यहाँ पे अपन क्लिक न्यू पे रजिस्ट्रेशन करेंगे और रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास जो भी सेंटर है, जैसे Rajasthan के हैं या फिर मुजफ्फर वगैरह वगैरह, कहाँ से आप लोग, तो आप अपना सेलेक्ट यहाँ पे कर लीजिएगा। आईडी वगैरह लगा दीजिएगा। आधार कार्ड की आईडी आपके पास होती है और जो सभी के पास candidate name, father's name, male जो भी कैटेगरीज है, क्योंकि इसमें मेल को रिक्वायरमेंट किया गया है, तो आप लोगों को ये रजिस्ट्रेशन करना होगा और वो सबमिट करना होगा। उम्मीद करूंगा कि समझ में ज़रूर आया होगा। आप कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा, हमारे TELEGRAM GROUP पे आ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें। Thank you, जय हिंद।